कैसे हैं दोस्तों आज में आपको उतारा हूँ जो गैलरी अप होती है उसके अंदर के कमाल के लिए इडन फीचर बताने वालों जो की डेली लाइव में बहुत यूसफुल फीचर है तो आगे चलते हैं दोस्तों आगे बनने से पहले मेरे चनल को रहो सब्सक्राइब कर लेन आपको सब्सक्राइब कर सकते हैं वो भी डारेक्ली इस एप के अंदर कैसे उसके बारे में आपको भी मैं बताने वालों तो लाइग ये आपकी सारी फोटोस हैं आपको इसमें से किसी फोटोस को या कुछ फोटोस को आपको पीडिएफ में कनवर्ट करना है ये तो नॉर्मल फोटोस होता गया है हम अपने आजका की टीट में हम अपने मोबाइल में कुछ डॉकुमेंट्स की फोटो खिछते हैं यहां इसको select कर देना है, कुछ फोटो उसको जिस दिन को आपको PDF करना है, उसके बाद आपको यहां पर create पे click करना है, आप देख रहे होंगे नीचे की तरफ, आपको जैसी create पे click करेंगे, तो आपको यहां पर एक option मिलेगा, save as PDF करके आपको देख रहा होगा, यह भी आपके mobile पर नीचेगा, जब आप इसको use करेंगे, तो इसको कैसे enable करेंगे, वो आगया आपको बताऊगा, यहां पर आपको simply, यहां पर save as PDF में click कर देना है, और वो PDF save हो जाएगा, और आप चाहें तो इसको यहां से directly on करके देख सकते हैं, तो आप देख रहे होंगे, यह पूरा PDF यहां पर create हो चुका है, आपको देख रहा होगा, यह PDF यहां पर बन चुका है, अब यह कहां से वह आगर आपको देखना है, तो आपको यहां जाना है, आपने mobile के My Files में, My Files में उपर ही आपको दिख जाएगा, यह पर आपको दिख रहा है, यहीं कि यह आप दिख रहा है, और डालेट लिए आप इसको कहीं भी share out कर सकते हैं, तो सबसे पहला जो feature था, वो यही था, तो उसके बाद दो second feature दिया गया है, यह बुल सकते second feature है, उसके लिए gallery में जाना है, और आपको यहाँ पर pictures वाली tab में जाना है, अगर आपको यह album में या कोई folder में जाएंगे, तो वो feature काम नहीं करेगा, यह feature ऐसा है, अगर आप यहाँ पर किसी भी photo या video क्लिक करते हैं, तो यह photos को क्लिक करते हैं, और जिसको आपको print निकालना हो, आप यहाँ तोट्स पर करेंगे, आपको यहाँ print को option मिल जाएगा, और डारेक्टी आप यहाँ से print out दे सकते हैं, तो यहाँ पर आगर आपके पास कोई printer connected है, wireless या जो भी, आप यहाँ से directly print पर क्लिक करके print out ले सकते हैं, और सब आपको यहाँ पर मिल जाएगा, आप यहाँ से साएं तो उसका size भी, oriented भी, colors भी, सब यहाँ आप यहाँ पर उसका modify कर सकते हैं, तो इस तरीके से यह वाला feature काम करेगा, तो यह हो गया, आज की time में यह दो feature जो मैंने बता है, यह daily use के लिए बहुत ही कामफूल है, यह बोल सकते हैं, बहुत ही useful है, cases को enable करेंगे, उसको enable करने लिए आपको जाना है, gallery app में यहाँ जाना है, 3outs में यहाँ जाना है, settings वे, setting पर जाने का आप देखेंगे, यह नीचे की तरफ आपको एक gallery lab वाला option दिख रहा होगा, दिख रहे होंगे, अगर आपको नहीं दिख रहा हो, तो आपको जाना है about gallery में, यहाँ version पर click करना है, और आपको वहाँ पर version पर click करेंगे, और आपका gallery lab वहाँ पर activate हो जाएगा, simply आपको उस पर about पर click करके, यहाँ पर version पर click करना है, और वह automatically आपको बता देगा कि gallery lab विस नेवल, gallery lab में जाने के बाद, आप यहाँ उपा की तरफ देखेंगे, आपको नीचे डो नए फिक्चर मिल रहे होंगे, जो की off रहते हैं by default, यह और यह, तो इनका काम क्या है, दिसकी support to save as PDF, जो की मैंने आपको बताया, यह आप save कर सकते हैं PDF में, और उसी की नीचे आपको मिलेगा support print multiple pictures, तो आप यहाँ पर directly printing कर सकते हैं multiple features को, जो की मैंने आपको दोनों features यूज करके बताया, दोनों को enable करने के बाद, आपको gallery को बंद करना होगा, फिर open करेंगे, तो ही यह work करेगा, क्योंकि, यह जो features हैं, यह सब features हैं, यह पिर बोल सकते हैं, beta features हैं, जो इस पर अभी working चल रही है, तो इसमें चाहिए हो सकता कुछ work हो, बट यह इसको use करने के लिए, आपको हमेशा gallery को एक बार on, off करना होगा, तो जाके वो on होते हैं, वाले feature यह पिर बोल सकते हैं, वाले feature तभी enable होते हैं, तो यह ऐसे काम करते हैं, यह आले feature उमीद है, कि आपको मेरी video पसंद आई होगा, और सबसे जरूरी चीस, अगर अभी तक आपने मेरी channel subscribe नहीं किया, तो प्लीज जाल चैनल करो, सबस्क्राइब करो और notification बेले को दबा दो, ताकि ऐसी नहीं update यह आपको सबसे पहले मिलते रहे, और हो सके, तो यह Instagram और Facebook फॉलो करना, ना भूलो इसका link आपको लीशे description में जाएगा, तो thank you दूस्तुर।